ये तीन तरह की Chemistry है हमारे पास, फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक। तीन तरह की बिल्कुल अलग-अलग तरह की Chemistry है, अलग तरह की इनकी अप्रोच होती है, बिल्कुल अलग तरीके से आपको पढ़ने पड़ती है और अलग-अलग तरह के इसके क्वेश्चन आते हैं। करना चाहते हो फुल आउट ऑफ फुल तो आपको इस पिरामिड स्कीम पे ध्यान देना है। सबसे पहले आज का जो पिरामिड का बेस है, यानी कि आपका खुद का बेस है, ये आपको अच्छा करना पड़ेगा। फिर आप चलोगे स्टेप वाइज और स्टेप वाइज चल के ही आप लोग टॉप पर पहुंच पाओगे और जो आपका गोल है 95 प्लस लेके आना है, 100 मार्क्स लेके आना, वो आप लोग स्कोर कर सकते हो। Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to cover full syllabus of chemistry in last 4 months, how to score your best marks. आपका जो गोल है 90 प्लस लेके आना, 95 प्लस लेके आना, लास्ट 4 मंथ्स के अंदर आपको किस तरह से तैयारी करनी है सो that कि आप अपना बेस्ट स्कोर कर सको, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो बेटा अब किसी युद्ध के मैदान में जाना है तो आपको उस युद्ध का सिलेबस तो पता होना चाहिए कि यार उस युद्ध में आने क्या वाला है। तो बेटा ये आपका Chemistry का सिलेबस है, पिछले 5-6 सालों से यही सिलेबस है। बेटा इससे पहले अगर आप देखोगे तो 16 चैप्टर हुआ करते थे लिटरली, और बहुत बड़े-बड़े चैप्टर हैं जो डिलीट हुए हैं, बहुत रट्टाफिकेशन है जो डिलीट कर दी गई है। अब तो बहुत सारी चीजें समझी जा सकती हैं, इजीली याद की जा सकती हैं, है ना। आपके लिए पहला फील गुड फैक्टर ये होना चाहिए। तो बेटा ये Chemistry का सिलेबस है, सॉल्यूशन 7 मार्क्स का आता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री 9 मार्क्स का आता है, केमिकल काइनेटिक्स 7 मार्क्स का आता है, डीएनएफ ब्लॉक 7 मार्क्स का आता है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड 7 मार्क्स का आता है, haloalkane halogen 6 marks, alcohol phenol ether 6 marks, aldehyde ketones 8 marks, amine 6 marks and biomolecule हमारा 7 मार्क्स। बायोमोलिक्यूल ऑर्गेनिक में रखा गया है बट इसमें ऑर्गेनिक वाली कोई बात है नहीं, आप इसको अलग मान के चल सकते हो। ये तीन तरह की आपकी Chemistry होती है बेटा। कौन कौन सी भाई? सबसे पहले हमारे पास है physical chemistry, then inorganic and then organic. और अगर कोई बच्चा मुझे कहे कि सर मैं बिल्कुल पासिंग रेंज में भी नहीं हूं, मैं तो बिल्कुल जीरो पर हूं, मुझे पहले पासिंग रेंज में बताइए, तो बेटा ये वैगन व्हील आप लोगों को एंटी क्लॉकवाइज स्टार्ट करना चाहिए। और मैं हर एक बच्चे को ये बोलता हूं कि पहले फिजिकल पढ़ो, 23 मार्क्स की आती है, इसके बाद इनऑर्गेनिक पढ़ो, फिजिकल Chemistry ही आपको पासिंग रेंज में लेके चली जाएगी, 23 मार्क्स ही चाहिए होती है पास होने के लिए। उसके बाद थोड़ा सा पासिंग से मॉडरेट रेंज में आओगे तो इनऑर्गेनिक, और उसके बाद जो भी आपका गोल है वहां पर आपकी हेल्प करती है ऑर्गेनिक, है ना। अगर पेपर के लेवल की बात करें बेटा, आपका 80% पेपर इजी आता है, कोई भी बच्चा एक प्रॉपर एक्शन प्लान के अकॉर्डिंग पढ़ के 80% लेके आ सकता है, चाहे वो आज जीरो पर भी स्टैंड करता हो। बाकी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दो बातें मैं आप लोगों से पूछूंगा। पहली बात तो क्या आपके हाफ ईयरली हो चुके हैं? अगर हो चुके हैं तो आपके मार्क्स कितने हैं? और दूसरी बात, आप Class 12 Boards के साथ किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीयूटी की, जेई की, नीट की, ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इसके बाद 10% पेपर आपका मॉडरेट आता है और 10% पेपर आपका मॉडरेट प्लस आता है, ठीक है। तो अगर कोई बच्चा मॉडरेट की भी तैयारी करके चलता है तो 90% उसके कहीं नहीं गए। अब आ जाते हैं बेटा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये पिरामिड स्कीम, ये पिरामिड स्कीम क्या है जो बेटा आपको बेस से टॉप पर पहुंचा देती है। अगर आप बिल्कुल जीरो पर भी स्टैंड करते हो तो सबसे पहले अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करो, है ना। तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर मेरा तो Class 11 का बेसिक उतना अच्छा नहीं है, तो बेटा आपके लिए दो वीडियो बना रखी है, पूरी बेसिक को समझने के लिए और पूरी ऑर्गेनिक के बेसिक को समझने के लिए। इन दोनों वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ये जरूर चेकआउट कर लेना। और इसके साथ साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल जो कि Bharat Panchal sir के नाम से है, इसके अलावा हमारी ऐप जो कि Chemistry Guruji नाम से है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। इसके अलावा पेड नोट्स भी हैं, चाहो तो उनको भी चेकआउट कर सकते हो, बट मैं आपको बोलूंगा कि नहीं चेकआउट करना है तो फ्री नोट्स को डाउनलोड करो और पढ़ो और बेसिक देखो। उसके बाद आप लोग देखो वन शॉट, और वन शॉट के साथ लगाओ नोट्स। बेटा मैंने आपको कई तरह के नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं, जैसे कि शॉर्ट नोट्स 18 पेजेस के अंदर पूरी Chemistry कवर है, और अगर किसी बच्चे ने वो नोट्स देखे हैं तो बेटा आप देखोगे उन 18 पेजेस के अंदर एक सिंगल टॉपिक को छोड़ा नहीं गया है। बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोर देन इनफ है, है ना। हर एक पॉइंट को पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, इवन बहुत सारे क्वेश्चन हैं। इसके अलावा NCERT के डायमंड क्वेश्चंस, इसके अलावा वन पेज नोट्स, इसके अलावा फॉर्मूला शीट, इसके अलावा चीट नोट्स, ये सारे के सारे नोट्स मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं। तो बेटा अगर आप ये अच्छे से कर लेते हो तो आपके 50% मार्क्स आ जाएंगे। अब बहुत सारे बच्चे मुझे बोलेंगे कि सर वन शॉट बेस्ट होते हैं कि डिटेल्ड लेक्चर अच्छे होते हैं, कि एक चैप्टर का एक लेक्चर डेढ़ घंटे का है, दो घंटे का, और ऐसे ऐसे 15-20 लेक्चर है। देखो बेटा बुराई किसी में भी नहीं है, इट्स ऑन यू कि आपके पास टाइम है उन चीज़ों को उतना डिटेल में पढ़ने का। अगर है तो बिल्कुल पढ़ो, अदरवाइज आप बोर्ड के लिए वन शॉट से भी कर सकते हो, है ना। उस वन शॉट को दो तीन बार पढ़ लो। देखो बेटा यूट्यूब पर जो मटेरियल है उसकी भरमार है, आपको सेलेक्ट करने पड़ेंगे अपने टीचर्स, है ना। और जो वन शॉट होते हैं लगभग वो बोर्ड के लिए रहते हैं, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बनाए जाते हैं, आप उनको देख के अच्छे से कर सकते हो। और मैंने नए वाले वन शॉट बनाए हैं, उसमें बोर्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट PYQ भी साथ के साथ इंक्लूड किए हैं। बेटा जब आप ये कर लेते हो ना तो आपका 50% कहीं नहीं गया। अगर आप शॉर्ट नोट्स और वन शॉट को पढ़ लेते हो तो 50% में आप आ जाते हो। सर 50 से तो काम नहीं चलेगा। तो बेटा इसके बाद आप लोग चलो 80-20 रूल पे। 80-20 रूल क्या बोलता है, जैसे कि मैंने आपको बोला था फिजिकल में अलग तरह के क्वेश्चन आते हैं, इनऑर्गेनिक में अलग तरह के, ऑर्गेनिक में अलग तरह के, तो आपको क्वेश्चन समझना पड़ेगा। हर एक चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। देखो बेटा मैं आपको ये नहीं कहता कि आप Chemistry पूरी मत पढ़ो, पूरी पढ़ो, बट बेटा पहले उन टॉपिक्स को कर लो जिनके मार्क्स ज्यादा बनते हैं, जिनके क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं, जिनके 100% चांस है कि पूछे ही जाएंगे। और इसके लिए बेटा मैंने एक वीडियो बनाई है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो बनाई है, बहुत सोच समझ के वीडियो बनाई है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इससे बच्चों की हाफ ईयरली में भी हेल्प हुई है और फाइनल एग्जाम में भी बहुत हेल्प होगी, ये मैं आपको श्योरली बोल रहा हूँ। जिस तरह के भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारे इसमें है। अगर आप उन सारे क्वेश्चंस को कर लेते हो तो आप 70% पे पहुंच जाओगे। इसके बाद आप लोग लगाओ क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक आपने किसी भी पब्लिकेशन का ले रखा हो आप लोग कर सकते हो, या फिर इसके अलावा PYQ, PYQ मस्ट है। देखो बेटा एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, तो बढ़िया से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। किन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। और अगर आप हर एक चैप्टर का हर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा चुके हो उसके बाद NCERT पे जाओ। अगर आपको पहले करने हैं तो पहले इंपॉर्टेंट NCERT मैंने हर एक चैप्टर के बता रखे हैं वो करो, बट अगर आपको सारे NCERT करने हैं वो बाद में करना, हैंग हो जाओगे। पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और इसके लिए बेटा आपके भारत सर की एक बुक भी है, अगेन इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूंगा। सर अपनी बुक का प्रमोशन क्यों कर रहे हो? देखो बेटा बुक के बिना आप रहोगे नहीं, बुक तो आप लोगे ही, जो लेनी है वो अच्छी है, मैं नहीं कह रहा कि मेरी बुक लो, जो आपको अच्छी लगती है वो बुक लो, बट अगर बुक नहीं ली है तो आप इस बुक को कंसिडर कर सकते हो, बहुत अच्छी बुक है। मेरे नोट्स भी मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, नए पैटर्न के भी क्वेश्चन है, बढ़िया रहने वाली है। अब आ जाओ, बिल्कुल 90% तक यहां से पहुंच जाओगे। अब जो एंड वाला पोर्शन होता है ना उसमें ज्यादा एफर्ट लगते हैं, तो बेटा उसके लिए क्या करोगे, आपको NCERT लाइन बाय लाइन पढ़नी चाहिए, आपको न्यू टाइप के क्वेश्चन की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए, आपको NCERT एग्जाम्पलर पढ़ने चाहिए। NCERT line by line, NCERT का NICHOD हमारे दूसरे चैनल DHAIRAV ACADEMY पर आएगा, नवंबर से आ जाएगा। और इस मंथ मैं कोशिश करूंगा, दैट इज सितंबर के मंथ में मैं कोशिश करूंगा कि हमारे स्टैंडिंग वन शॉट कंप्लीट हो जाए, ठीक है। ये बेटा आपको 95 टू 100 मार्क्स दिलवा देगा। क्लियर है? अब बहुत सारे बच्चे मुझे क्या बोलते हैं कि सर टाइम टेबल में बड़ी प्रॉब्लम आती है, टाइम मैनेज नहीं हो पाता, मैं तो ऑफलाइन पढ़ता हूं, मैं तो ऑनलाइन उस कोचिंग पे जाता हूं, क्या सही है क्या गलत है समझ में नहीं आया। देखो बेटा, first of all it's on you, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कहीं से भी पढ़ो। ऑब्वियसली समझ में आ रहा होगा तभी पढ़ रहे होंगे, अगर नहीं आ रहा होगा तो नहीं पढ़ रहे होंगे और पढ़ना भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब मेन बात यह है, आपको देखना पड़ेगा हमारा फ्री टाइम क्या है। देखो बेटा, टीचर्स आपको एक डाटा देते हैं, वो डाटा आपको रिटेन करना है, और रिटेन तभी हो पाएगा जब आप सेल्फ स्टडी करोगे। गेटिंग माई पॉइंट? मतलब आप 10 घंटे ट्यूशन लगा लो, 12 घंटे ट्यूशन लगा लो, ऑनलाइन पढ़ लो, ऑफलाइन पढ़ लो, सिर्फ उसको पढ़ने भर से नहीं होगा। मतलब टीचर्स ने पढ़ा दिया उससे बात नहीं बनेगी, आपको खुद से भी पढ़ना पड़ेगा, है ना। और उसके लिए सबसे बेस्ट रहता है हमारा स्लॉट वाइज टाइम टेबल। दिन को 3 स्लॉट्स में डिवाइड कर लो। मैं बात कर रहा हूँ 5 days in week, 6 days in a week की, मतलब मंडे टू सैटरडे। संडे को आप अलग चीज पे चल सकते हो, वो बात करेंगे। स्लॉट 1 क्या होता है? अच्छा, पहले तो आप ये देखना कि अपना आपका माइंड हाईली एफिशिएंट कब होता है। कुछ बच्चे होते हैं जो मॉर्निंग में ज्यादा एक्टिव होते हैं, वैसे स्टूडेंट लाइफ में मॉर्निंग में ज्यादा एक्टिव हो जाना चाहिए, बट ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आप शाम को भी एक्टिव हो सकते हो, रात को भी एक्टिव हो सकते हो, ये देखना है आपको। तो आपका जो मॉर्निंग का फर्स्ट आवर होता है ना, वो गोल्डन आवर होता है। इसमें आप किसी भी टाइम उठो, 4 बजे उठो, 5 बजे उठो, 6 बजे उठो, 7 बजे उठो, जब भी उठते हो फर्स्ट आवर आपका डिफिकल्ट सब्जेक्ट को जाना चाहिए। मैं मान के चल रहा हूं कि आपको फिजिक्स डिफिकल्ट लगती है, कमेंट में बता देना सबसे मुश्किल सब्जेक्ट कौन सा लगता है। स्लॉट 2 आप लोग दो आफ्टरनून में जो आपका फ्री टाइम है, आफ्टरनून में मोस्टली हमारी बॉडी थोड़ा डाउन साइड में चली जाती है, तो बेटा यहां पर आप लोग एक इजी सब्जेक्ट को दे सकते हो। और जो स्लॉट 3 होगा वो इवनिंग का होगा या नाइट का होगा, जो भी आपका फ्री होता है उसमें आप एक मॉडरेट सब्जेक्ट पकड़ सकते हो पीसीएम में से। और जो आपका वीकेंड होगा, वीकेंड में आप लोग इन सब्जेक्ट की तो सिर्फ रिवीजन करोगे, नए टॉपिक नहीं करोगे। और जो आपके नॉट सो इंपॉर्टेंट, अ, सब्जेक्ट्स होते हैं जो इतने ज्यादा एफर्ट्स नहीं मांगते, like English, physical education, computer science, है ना, अ, ये ऐसे होते हैं, अ, सब्जेक्ट जिनमें कम एफर्ट में ज्यादा आउटपुट आ सकती है, तो उनको आप वीकेंड पे देख सकते हो। बट जो पीसीएम है, पीसीबी है, ये आपको 6 days a week, 5 days a week regular आपको पढ़ने पड़ेंगे। अच्छा, अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर मैं तो कहीं से नहीं पढ़ता, मैं तो सिर्फ यूट्यूब से पढ़ सक-, पढ़ता हूँ, क्या सिर्फ यूट्यूब से पढ़ के अच्छा स्कोर कर सकता हूँ? तो इसका आंसर है येस, आप सिर्फ यूट्यूब से पढ़ के भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। बट स्टिल अगर ये है कि सर मुझे तो रेगुलर पढ़ना है, मुझे तो डेली पढ़ना है, आपसे ही लाइव क्लास में पढ़ना है, तो आपके लिए Karna Pro Batch है 2.0, Karna Pro Batch 2.0 ये आने वाला है फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से। और इसमें हम ऑर्गेनिक Chemistry करेंगे फ्रॉम बेसिक, स्टार्टिंग में ऑर्गेनिक Chemistry होगी, उसके बाद फिजिकल इनऑर्गेनिक होगी।
ठीक है ना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप जस्ट वन टू डबल नाइन इसका प्राइस है और बढ़िया सा बैच है, है ना, और फील आ जाएगी आपको यार। बाकी ऐसी कुछ दिक्कत नहीं है बेटा, आपको यूट्यूब पर भी सब कुछ प्रोवाइड करवाया जा रहा है। ये तो ये होता है कि आपसे लाइव पढ़ना है, डेली पढ़ना है, आपसे बात करनी है, है ना, रेगुलर मुझे नोट्स चाहिए ये वो, तो उनके लिए बेस्ट सही है, ठीक है। इसको चेकआउट कर सकते हो। आगे मूव करते हैं कि Chemistry पढ़ रहा हूँ बट मुझे वो नहीं हो रहा कि सर क्या मैंने कंप्लीट कर लिया है, तो बेटा उसके लिए आपके चेकलिस्ट बनाई है। सबसे पहले आप किसी भी चैप्टर का वन शॉट देखोगे, नोट साथ में रख के, फिर आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करोगे। मल्टीपल रिवीजन के लिए क्या कर सकते हो, मल्टीपल रिवीजन के लिए आप 30 मिनट्स वीडियो देखो। मैंने हर एक चैप्टर की 30 मिनट्स वीडियो बना रखी है और उसमें आपके शॉर्ट नोट्स को ही एक्सप्लेन कर रखा है, इसको बार बार देखो। अगर ये हो जाए तो NCERT की रीडिंग लगाओ, NCERT का क्वेश्चन लगाओ, और जब ये सारा हो जाए ना तो आप मान के चल सकते हो कोई भी चैप्टर मेरा कंप्लीट हो चुका है। और ऐसे जब हर एक चैप्टर में टिक लग जाएगा तो आप समझ जाना कि आपकी अच्छी तैयारी हो चुकी है। आगे मूव करते हैं, दो तीन इंपॉर्टेंट बातें और सीख लीजिए बेटा। रेगुलर रिवीजन इज मस्ट। देखो बेटा, यूट्यूब टीचर सब बच्चों को पता चल जाएंगे, वन शॉट भी सभी बच्चों को पता चल जाएंगे। जो एक चीज़ है टॉपर को और एक एवरेज स्टूडेंट को अलग करेगी ना, वो है मल्टीपल रिवीजन। एक बार सिलेबस सब बच्चों ने कंप्लीट करना है, है ना, तो फिर आपको मल्टीपल रिवीजन करनी है बेटा। मल्टीपल रिवीजन करोगे तभी डाटा रिटेन कर पाओगे माइंड में, वरना होता है ना कि एक टॉपिक मुझे एक बार समझ में आ गया सर, दोबारा पढ़ने बैठा तो भूल गया। वो इसीलिए भूल गए हो क्योंकि वो सिर्फ एक बार पढ़ा है, कई बार पढ़ना पड़ेगा बेटा, तभी आप उसे लॉन्ग टर्म मेमोरी में सेव कर पाओगे। अब लॉन्ग टर्म मेमोरी में सेव करना है तो क्या बार बार वन शॉट देखूं? ऑब्वियसली वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा 30 मिनट्स रिवीजन वीडियो देखो और शॉर्ट नोट्स को हाथ में लेके देखो, ठीक है। और अभी आपकी हेल्प के लिए मैं क्या लेके आ रहा हूँ, super 40 diamond previous year question लेके आना हूँ हर एक चैप्टर के। और ये 40 क्वेश्चन वो होंगे जिनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, और इस, इन 40 क्वेश्चन के अंदर ही पूरा चैप्टर कवर कर दिया जाएगा। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना ही चाहिए क्या, अगर आप बोलोगे, देखो बेटा ऑब्वियसली आपके कमेंट से मुझे मोटिवेट करते हैं, आपके कमेंट से मुझे पता चलता है कि बच्चों को इस चीज की जरूरत है। और इनको पढ़ के आप अपने प्री बोर्ड दे के आना, या जिन बच्चों के हाफ ईयरली रह जाएंगे उनको दे के आना, आपको अलग कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ यार इन क्वेश्चन को पढ़ के देखो थ्योरी हो जाएगी, बट थ्योरी के बाद क्वेश्चन एग्जाम्स में किस तरह के पूछे जाते हैं उसके लिए आपकी ये हेल्प कर देगा। आगे मूव करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट फॉरगेटिंग कर्व के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। ओके, आई थिंक ये आपको सही से नहीं दिखाई दे रही है, मैं आपको फॉरगेटिंग कर्व बना के दिखा देता हूँ। ये कुछ ऐसे है, ये कुछ ऐसे है। कोई टॉपिक आपने एक बार पढ़ा, एक टाइम के बाद आप इसको भूलने लग जाओगे। सेकंड टाइम पढ़ा, थोड़े लंबे टाइम तक याद रख लो। थर्ड टाइम पढ़ा, थोड़े ज़्यादा देर तक। फोर्थ टाइम पढ़ा, और ज़्यादा देर तक। फिफ्थ टाइम तक पढ़ा, लगभग आप 95% तक उसको कंज्यूम कर सकते हो। तो यहाँ पर आप याद रखिए पेंटा वन, किसी भी टॉपिक को अगर अच्छे से करना है ना तो पेंटा वन के बारे में समझो। पेंटा वन क्या है, किसी भी टॉपिक को जब आप पहली बार पढ़ रहे हो उसके एक घंटे बाद दोबारा पढ़ो।
एक घंटे बाद दोबारा देखो उसको। मैं हर एक बच्चे को अपनी क्लास में ये बोलता हूँ, बेटा जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उस क्लास खत्म होने के बाद एक बार देखा करो सर ने पढ़ाया क्या है, 10-15 मिनट लगेंगे। उसके बाद नेक्स्ट डे जब आप किसी क्लास में जाओगे उससे पहले उनको रिवाइज करो, ठीक है, देखोगे क्या हुआ था। फिर ये है फर्स्ट वीक। अच्छा, मैंने आपको बोला होगा कि आपने हर एक वीकेंड जो है आप, आपके जो मेजर सब्जेक्ट है पीसीएम पीसीबी, इसको नहीं पढ़ना है, इसमें सिर्फ रिवीजन करनी है। ये वीकेंड पे आप पूरे का पूरा सिलेबस रिवाइज करोगे और फिर 1 मंथ के बाद एक बार आप उनको देखोगे। और इस तरह देखोगे जब आप कोई टॉपिक 5-6 बार, 4-5 बार पढ़ चुके हो तो आपको कोई मजबूर नहीं कर सकता, मतलब, मतलब ही नहीं बनता कि आप लोग उसको भूल जाओ। और बेटा ये सिंपल सिंपल सी बातें हैं एंड आई होप आप इनमें से किसी को भी मिस करोगे नहीं। और बेटा अगर नहीं मिस करोगे तो कोई आपको रोक नहीं सकता अच्छे मार्क्स लेके आने वाले, लेके आने से। और देखो बेटा आपके सीनियर आपको बोलेंगे कि Chemistry का पेपर इजी आता है, जो मोस्टली इजी आता ही है, 10 में से 9 बार Chemistry का पेपर इजी आता है, बट 2023 में थोड़ा मुश्किल आया था। और एक बात बताता हूँ, 2023 में मैथ का पेपर बड़ा मुश्किल बना था, 2024 में फिजिक्स का पेपर बड़ा मुश्किल बना था, 2025 में आप अच्छे से समझ सकते हो। तो तैयारी मुश्किल के लिए करके चलना है। मैं हमेशा बोलता हूँ hope for the best, be ready for the worst. हम लोग अपनी बेस्ट तैयारी करके जाएंगे, कितना मुश्किल पेपर आ जाए हम उसको फोड़ के आ जाएंगे। और एक बात याद रखो, कोई है या नहीं है मुझे नहीं पता, बट मैं तुम्हारे साथ हूँ और जो भी आपके एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाने के लिए जरूरी होगा वो सब कुछ मैं तुम्हें प्रोवाइड करने वाला हूँ। That's all in this video. और वीडियो को लाइक करो या ना करो यार, बट आपको इस वीडियो को अपने दो फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कर देना। That's all in this video. बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care. जय हिंद।